हेलो स्टूरेंट्स वैलकम टू मैंगनेट बेंस हिंदी मीडियम मैं लाली वर्मा सभी विध्यारतियों का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ दियर स्टूरेंट्स मैंगनेट बेंस आप सभी के लिए 100% ऑनलाइन बेस्ट एजुकेशन फ्री प्रोवाइड करता है इंग्लिश मीडियम क्लास किंडर गार्टन से कख्षा बारवी तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन फ्री वहीं यदि हिंदी मीडियम की बात करें तो कख्षा साथ भी से बारवी तक की सभी विशय की ऑनलाइन एजुकेशन 100% फ्री है इतना ही नहीं सभी प्रकार के प्रतियोगी परिक्षाओं के वीडियोज भी आपको प्रोवाइड किये जाते हैं ताकि आप हर एक परिक्षा जो भी आप तयारी कर रहे हैं जो भी परिक्षा देकर आप अपने लक्ष की तरफ बढ़ेंगे उनके वीडियोज भी हैं 100% फ्री साती साथ आप देखेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है जहांपर बुक्स और ईबुक्स भी अवेलिबल है जो आपको प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए बहुत अच्छे से तैयार कर देंगी तो उनको आप जरूर देखिएगा क्योंकि उसमें MCQs, PYQs, Sample Papers जो की आपके कॉम्टेटिव एक्जाम्स में बिल्कुल पूछे ही जाते हैं तो इसी तरह से आप बने रही हैं हमारे साथ हर एक विशय के वीडियोज देखिए कॉम्टेटिव एक्जाम्स की तैयारी कीजिए और देखिएगा आप कॉम्टेटिव एक्जाम्स जरूर क्रेक करेंगे हम सब की बेस्ट विशिज भी आपके साथ हैं चलिए तो चलते हैं इस वीडियो की तरफ हमने अपनी पूरक पार्ठे पुस्तिका वितान का पहला पार्ट कम्प्लीट कर लिया था और दूसरे को शुरू कर लिया है दूसरे पार्ट का नाम है जूज, जो की लिखा गया है आननद यादब जी ने जूज कहानी के मादम से लेखक ने अपने ही आत्मक थात्मक शैली में ये लिखा है कि उन्होंने अपने जीवन के संगर्ष को हम सब के साथ साजा किया है सब के साथ share किया है कि कितनी मुश्किलों और मशक्कतों के बाद उनमें पढ़ाई की और उनमें जो पढ़ने की लालसा थी इच्छा थी वो बच्पन से ही थी लेकिन परिस्तितियां ऐसी नहीं थी कि उनको सारी facilities प्राप्त हों लेकिन फिर भी उनकी जो रुची थी पढ़ा हम करेंगे तो शुरू से लेकर अंत तक बने रहना मेरे साथ ताकि हर एक प्रशन के अर्थ को समझ सको और उसमें नहीं जो भी क्याना चाहते हैं लेखाक उनको समझकर उत्तरों का निर्मान कर सको ठीक है चालो तो पहला प्रशन है जूज शीर्षक के और विचार प्रकट करते हुए स्वष्ट कर एई कि क्या यह शीर्षक कथा नायक की किसी केंदृये चारित्रिक विशेश्टा को उजागर करता है बताएए प्रशन है प्रशन का अर्थ बता देती हूं कि जो जूज शीर्षक है है उसके औचित्य परविचार करते हुए हमें यह बताना है कि क्या जो जो यह शीर्षक दिया गया जूज यह कथा नायक मतलब कौन लेखक जो मेन केरेक्टर है ठीक है कथा नायक मतलबBooks लीड हीरो ठीक है कथा नायक कहानी का नायक कि किसी केंदरी चारत्रिक विशेष्टा को प्रकट करता है क्या कि उनकी चारत्रिक विशेष्टा कैसी थी करता है हाँ करता है चलिए देखते हैं उत्तर कैसे लिखेंगे शीर्शक किसी भी रचना के मुख के भाव को व्यक्त करता है अर्थात किसी भी कहानी या कविता का शीर्शक उसका मुख माना जाता है क्योंकि मुख से ही व्यक्ति की पहचान करते हैं कि हाँ ये वो है तो ये लाली मेडम है तो ये ये है तो ये वो है मतलब जो शीरशक है वो मुख का काम करता है तो शीरशक को पढ़कर अनुमान लगाया जा सकता है कि पूरी कहानी या पूरी कवी तक किस पर आधारित होगी तो शीरशक किसी भी रचना के मुख्य भाव को व्यक्त करता है इस पाठ का शीरशक जूज पूरे अध्याय में व्याप्त है अर्थात पूरे पाठ में शामिल है उसकी जूज उसका संघर्ष पूरी तरह से इस्पष्ठ है जूज का अर्थ है संघर्ष इसमें कथा नायक मतलब जो स्टोरी का हीरो है आनंद लेखा का आनंद नहीं अपनी बात किया ना नायक है आनंद ने पाठ शाला जाने के लिए संघर्ष किया यह एक किशोर के देखे और भोगे हुए गावई जीवन के खुर्दुरे या थार्थवा परिवेश को विश्व की कहानी नहीं है जो उसमें कल्पनात्मकता होगी या कुछ भी बढ़ा चड़ा कर बात कर दी चाहेगी यह लेखक के अपने स्वयम के अनुभव हैं तो उन्होंने अपने विश्वस निये डंग से व्यक्त किये हैं इसके अत्रिक्त इसके अलावा आनंद की माँ भी अपन बेच बेच कर उसकी जो भी बिचारे को लगता था जरूरत का सामान भूला कर देती थी वहीं अधी बात करें देशाई सरकार की जो गाओं के मुखिया थे उन्होंने उसकी पढ़ाई में हेल्प की तो वो भी है मराठी और गड़ित के अध्यापक उन्होंने सहयोग दिया मराठी अध्यापक ने उनको लिखने की कला से रूबरू कराया कई तरह की पाठे कुस्तके उनको दी जिससे उनक्या शब्द बंडार बढ़ा और वो इस शेत्र मेंने पुन होते गए गड़ित के अध्यापक ने भी उसकी सराना करना शुरूर की जिससे उसके मन में आतम भावना आतम विश्वास की भावना जागरत हुई और वो आगे बढ़ता गया इसलिए जूज शीर्शक बिलकुल सही है ठीक है और साथी साथ इस कहानी के कथा नायक में संघर्ष की प्रवर्ति है अब पूछा गया था कि उसका फ्यक्तित्व पूछा गया है ना कि नायक किसी केंद्र ये चारित्रिक विशेष्टा क्या उसकी चारित्रिक विशेष्टा का क्या वरनन किया है तो इस कहानी के कथा नायक में संघर्ष की प्रवर्ति है मतलब वो पूरी तरह से संघर्ष के प्रति समर्पित है है ना उसका पिता उसको पाठशाला जाने से मना कर द लगता है तथा अपने उपर लगे आरोपों का उत्तर भी देता है पिता क्या कहने लगता है याद है अरे यह स्कूल जाता था तो वहां से कहीं गलत संगती में पढ़ गया था तो कहीं नाटक देखने चला जाता था जुआ खेलने लगता इसलिए में इसका पाट शाला मानता है जब पढ़ने की अनुमती मिली तो पिता ने कितनी सारी बंदेशे लगाई कितनी सारी शर्त उससे रखी कि तू जाएगा लेकिन सुभा होते ही तुझे खेत जाना पड़ेगा वहीं से तू पाट शाला जाएगा और पाट शाला से आते ही बसता रखकर फिर तू खेत में चला जाएगा मवेश्यों को चरायगा धोरों को चराने जाएगा सब सकुष तू करेगा लेखाक नِंगा ठीक है मैं सब करूघुंगा लेकिन मुझे पाट Sena gäller West इसमें डिखा है पाट साला में बेसमें नय माहोल में ध्खलने क Despite अरश ने आदे के लिए संगर्श आया कि केंद्रिये चारित्रिक विशेष्टा को भी उजागर करता है ठीक है ओके अब है स्वयम कवीता रच लेने का आत्म विश्वास लेखक के मन में कैसे पैदा हुआ लेखक को कभ ये लगा कि अब मैं स्वयम कवीता लिख सकता हूं पहले तो उसे जब धोर चराने जाता तो उसको अकेला पन पड़ा अशा लगता था कि याॉर क्यूंकि उसको पढ़ने की इच्छा थी तो वह यह सोचता था कि काश में पढ़ पाता काश में पढ़ पाता लेकिन अब जब वह वो gewidhyalay जाता है और कैला पन उसे मिलता वह भूत खुम जाता क्यों कि अकेले पन्मों कविता रच सकता है मतलब जो भी विचार आता है वो तेस तेस गा कर उनकी प्रैक्टिस कर सकता है नाच सकता है जूम सकता है तो स्वरचित कविता लेने का जो विश्वास था वो कैसे पैदा हुगा लेखक की पाठ शाला में मराठी भाषा के अध्य का ज्यान रखते थे आरों अबरों समझते हो जैसे सारे गामा पाधा नी सानी धापा मागारेसा तो यह सरगम होती है जिसमें उनको अच्छी खासी समझती तो अब वो लेखाक उनको देखकर बहुत प्रभावित हुआ और इससे पहले उसने कभी दूसरे लोग के जीव लगते थे ऐसा लगता था कि कभी तो इस लोग के होते ही नहीं है क्योंकि ऐसी रचना है धोड़ी इस लोग को कोई व्यक्ति कर पाता है लेकिन ज पॉंदल गेकर ने उसे अन्य कभीयों के बारे में भी बताया वेसों भी कभी थे इसके बाद आनंद को ये विश्वास हुआ कि कभी उसी की तरह आदम ही होते हैं एक बार उसने देखा कि उसके अध्यापक ने अपने घर की मालती लता पर ही कभीता लिख दी कभीयों को ल पिचारों का ही है सब कुछ ठीक है तुन्होंने कभीता लिख दी तब उसे लगा कि वह अपने आसपास के द्रिश्चों पर कभीता बना सकता है और इस प्रकार उसके मन में स्वेम कभीता लिखने का आत्मिश्वास जागा अगला है श्री सोंदल गेकर के अध्यापन की उन विशेष्टाओं को रेखांकित कीजिए जिन्होंने कभीता के प्रती लेखक के मन में रुची जगाई अब जो मराठी सिक्षक थे सोंदल गेकर जी उनका हमें ये बताना है कि कौन सी विशेष्टा है थी जिस से लेखक क मन में कवीता लिखने का इंट्रस्ट जागरित हुआ श्री सोंदल गेकर मराठी के अध्यापक थे लेखक बताते हैं कि पढ़ाते समयवे स्वेम रम जाते थे जो भी कहानी पढ़ाते थे बिल्कुल उसी में खो जाते थे और उनके मुक्से कहानिया कवीता है बिल्कुल ध और उसके साथ ही रसिकता थी उनके पास पुरानी नई मराठी कवीता के साथ साथ अनेक अंग्रेजी कवीता भी कंठस्त थी मतलब याद थी उनको पहले वे एकात कवीता गाकर सुनाते थे फिर बैठे बैठे अभीने के साथ कवीता का भाव ग्रहन कराते थे पहले कवीता सुना ली फिर उसका भाव कि इस के पीछे कभी क्या कहना चाहता है फिर emotions के साथ expressions के साथ साथ वो कविटा को सुनाते थे उसे भाव की कि इनकवी की कविता भी सुना कर दिखाते विस्वैम भी कविता लिखते यादाए तो वे अपनी बी काद कवीता सुना देते थे जैसे आशावादी हूं जीवन में नहीं प्रभुता की प्यासी चैरे पर मुस्कान है रती रहती नहीं उदासी यह मेरी कवीता है मैंने लिख दी अपने ऊपर ठीक है तो वो जो प्रसिद्ध थे उनके जो सिख्षक थे वो बहुत ही अच्छे से कवीताएं लिखते थे यह सब सुनते हुए अनुभाब करते हुए लेखा को अपना भान ही नहीं रहता था मतलब भान मतलब अपना कुछ यादी नहीं रहता था उनको ग्यानी नहीं रहता था लेखक अपनी आखे और कानों में प्राणों की सारी शक्ति लगा तार दम रो कर उनको सुनता था ऐसा लगता था जैसे सांस भी रोक कर वो सुन रहा है पूरी तरह से लीन होकर और यही कुछ प्राप्त करने का सबसे बहतरीन तरीका होता है जब हम कुछ काम कर रहे हों पढ़ रहें तो सिर्फ और सिर्फ फोकसड हमें वही रहना है यदि खेल रहें तो वही रहना है खा रहें तो वही रहना है तब जाकर हमारा कार्य सही रूप से सिद्ध होता है सही रूप से पूर्ण होता है यह आप देख सकते हैं ठीक है और उससे प्रभावित होकर लेखक भी तुकबंदी राइमिंग करने क प्रयास करता अध्यापक लेखक की तुकबंदी का संशोधन करते तथा उसे कविता के ले चंद अलंकार आदी की बारे में भी बताते अब लेखक उनको बताता कि गुरू जी मास्टर जी देखो मैंने भी लिखी तो जो सिक्षक थे मराटी सिक्षक वो उसकी पंक्तियों को देखते कहते हाँ हाँ इधर से ऐसे करना है और उसको बहुत सराते भी दे इन सब कार्णों से लेखक के मन में कविताओं के प्रती रुची जागी और वो कविताएं गद्य सब कुछ लिखने में माहिर हो गए इतने निपून की आज हम सब के लिए प्रेर्णा स्त्रोथ है अगला है कविता के प्रती लगाव से पहले और उसके बाद अकेले पन के प्रती लेखक की धारणा में क्या बदलाव आया कविता के प्रती लगाव से पहले लेखक को धोर चराते हुए पानी लगाते हुए दूसरे का काम करते हुए अकेल अपन बहुत खटकता था क्योंकि वो उसके मन में जो इच्छा थी ना विद्याले जाने की पाठशाला जाने की पढ़ने की वस उसी में ध्यान रहता था उसका तब ही तो कहते हैं कि जो काम रुची के साथ किया जाता है वो अवश्य पूरा होता है और उसमें सफलता मिलती ही है लेकिन बेचारों को पाठशाला नहीं जान देते थे तो कहीं गाय चराते ढूर चराते समय वो बड़ा बुरा लगता था और अकेला पन उसे खा जाता था खटकता था लेकिन उसे ऐसा लगता था कि कोई ना कोई हमेशा साथ में होना चाहिए उसे किसी के साथ बोलते हुए गप्षब करते हुए हसी-मजाग करते हुए गाम करना बहुत अच्छा लगता था अब कविता के प्रति लगाव के बाद क्या हुआ उसे अकेले पन से उब नहीं होती थी वो बोर नहीं होता था अब वह स्वयम से ही खेलना सीख गया अकेले में चंद बनाना कवीता गाना मौज मस्ती करना जूमते जूमते कवीता तेज तेज गाना इस सित्ती में आप क्या था वह उची आवाज में कवीता गा सकता था अभी अब उसे अकेला पन भी आनंद देने लगा था अर्थाथ जो उनका नाम था ना वो अब पूरी तरह से सार्थक हो चुका था अगला प्रश्ण है आपके खयाल से पढ़ाई लिखाई के संबंध में लेखक और दत्ता जी राओ का रवया सही था या लेखक के पिता का तर्ग सैतुत्तर दीचे प्रश्न पूछा गया कि पढ़ाई लिखाई की समद में लेखक और दत्ता जी राओ का रवया सही था या लेखक के पिता का बताईए तो ये तो हम कह सकते हैं कि दत्ता जी राओ लेखक का रवया पढ़ाई के प्रती बहुत सही था क्योंकि पिता की सोच कुछ अलगी थी पढ़ने जाता है तो ऐसा कर लेगा तो ये कर लेगा कौन सा तीर मार देगा बहुत सारा ऐसा ही होना चाहिए चली उत्तर देख लेते हैं पढ़ाई लिखाई के संबंद में लेखक और दत्ता जिराव का रवाय सही था लेखक का द्रिष्टी कौन पढ़ाई के प्रती यथार्थ वादी था उसे पता था कि खेती से गुजारा नहीं होने वाला पढ़ने से उसे कोई ना कोई नौकरी अवश्य मिल जाएगी और गरी भी दूर हो जाएगी वह सोचता भी है पढ़ जाओंगा तो नौकरी लग जाएगी चार पैसे हाथ में रहेंगे बिठोबा आणना की तरह कुछ धंदा कारोबार किया जा सकेगा दत्ता जी राव का रवया भी सही है उन्होंने लेखक के पिता को धंकाया और लेखक को पाठशाला भिजवाया यहां तक ही खुद घर्चा उठाने की भी धंकी लेखक के पिता को दे दी ठीक है तो यहां वहां हम देख सकते हैं कि उनके पिता जी का जो रवया था वो बिल्कुल भी सही नहीं था क्यूंकि वो इन सब के विपरीद थे लेखक के पिता का रवया एकदम अनुचित था अनुचित मतलब उचित जो ना हो वो अनुचित है उसकी यह सोच तेरे उपर पढ़ने का भूत सबार हुआ है मुझे मालूम है बालिस्टर नहीं होने वाला है तू एकदम प्रती गामी था वह खेती के कांग को ज़्यादा बढ़िया समझता था और स्वयम अयाशी करने के लिए बच्चे को खेती में जोकना चाता था जोकी घलत है बच्चे को पढ़ाई से रोकना और अपनी आप अयाशियों में डूबे रहना ये कहां का नयाय है ठीक है चलो अगला प्रश्ण है दत्ता जी राओ से पिता पर दबाब डलवाने के लिए लेखक और उसकी मा को एक जूट का सहारा लेना पड़ा यदि जूट का सहारा ना लेना पड़ता तो आगे का घटना क्रम क्या होता अनुमान लगाई अब जो थे दत्ता जी राओ ठीक है उनके पास गई उनकी मा लेखक की पढ़ाई की गुजारिश लेकर और उनको जूट का सहारा लेना पड़ा ठीक है क्या जूट का सहारा था वो पता है ना आपको चलो थोड़ा सा बता देते हैं कि अब वो गए की प्लीज लेकिन प्लीज की इस्थान पर नोंने कहा होगा कि दत्ता जी राओ जी आप इसके पिता को मत कहना की हम यहाँ पर आये थे नहीं तो वो हम पर भड़क जाए ठीक है यदी वो ऐसा नहीं करती तो उनका पिता कभी भी लेखखक को पाठशाला भेजने के राजी नहीं होता क्योंकि दत्ता जी राओ उस गाओं के मुखिया थे और उनका सब सम्मान भी करते थे अदब भी करते थे और उनकी बात तो लेखक के पिता को माननी पड़ी ज यदि दोनों ने जूट का सारा नहीं लिया होता तो दत्ता जी राओ उसके पिता पर दवाब नहीं दे पाते। लेखक पिता द्वारा दिये गई काम ही करता और उसकी पढ़ाई लिखाई नहीं हो पाती। वह सारा जीवन खेती में लगा रहता इस जूट के विना हमें यह प्रेड़ना दायक कहानी भी नहीं मिल बाती। इस तरह कभी-कभी एक जूट भी मनुष्य और समाज का विकास करने में सक्षम साबित होता है। अर्थार भलाई में समाज का हित होना चाहिए, व्यक्ति का हित होना चाहिए, कल्यान की भावना होना चाहिए, तो उस जूट को जूट नहीं कहा जा सकता और वो जूट जूटा नहीं होता। आशा करती हूँ, आपने ध्यान पूर्वक सुन लिये हैं, सभी प्रशन और समझ लिये हैं, जिससे आप सभी प्रशनों के उत्तर बखू भी लिख पाएंगे, और साथी साथ इस पार्ट से रिलेटेड जो भी प्रशन आपकी परिक्षा में पूछे गए, मान लिजे कभी प्रिय विद्यार्तियों, हम इसी तरह से आपके लिए 100% बेस्ट एजुकेशन प्रोवाइड करने का वादा करते हैं, किसी चीज का हम दावा नहीं करते, बस हाँ, हम ये जरूर कहते हैं कि आपको 100% फ्री ऑनलाइन बेस्ट एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है, और ह शामिल है NTSC, OLEMPIARD, IIT, JEE, NEET, UPSC, BANK, INSURANCE, सभी प्रकार की प्रतियोगी परिक्षाओं के वीडियो भी आप देख सकते हैं, शत्प्रति चत्री, येस अब देखिया, आप लिंक दी गई है आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसमें बुक्स और E-BOOKS हैं, प्ली तो 100,000% आपको हेल्प करेंगी, तो उन पर ध्यान दीजिए, और बने रही हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सबस्त रहे हैं, खुश रहे हैं, आगे बढ़िए, बाई, थैंक्यू सब्स.